नमस्कार, Patrika TV के न्यूज़ रूम में आपका हार्दिक स्वागत है और मैं हार्दिक दवे। रुक करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की ओर। 35 घंटे बाद जिंदगी की जंग जीतकर बाहर आया रोशन, सेना और पुलिस प्रशासन को दिया इसका श्रेय। अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री पहुंची इंदौर, आते ही महेश्वर के लिए रवाना हो गई हिलेरी क्लिंटन। मंदिरों में दशा माता को पूजने के लिए लगा रहा महिलाओं का तांता, कृष्णपुरा छतरी पर खासी भीड़। डीएवीवी में काम बंद के विरोध में छात्रों ने कुलपति की कार को रोककर किया हंगामा। एनएमसी के विरोध में आईएमए ने आयोजित की प्रेस वार्ता, एनएमसी की गिनाई खामियां। देवास जिला मुख्यालय से 135 किलोमीटर दूर गांव उमरिया में 4 साल का बच्चा रोशन बोर में गिर गया था। सुबह 11 बजे शनिवार का दिन था, लेकिन 35 घंटे अंधियारे से डटकर उसने लड़ाई लड़ी और आखिर अपनी जान को जीतकर वो सुरक्षित बाहर निकल आया।
इस मासूम को निकालने के लिए पुलिस प्रशासन और सेना ने 2 दिन तक बोर के समानांतर लगातार खुदाई की, लेकिन चट्टानों की वजह से उस तक पहुंचने के लिए सुरंग नहीं बना सके। हार कर उन्होंने बोर में रस्सी डाली और उसका फंदा पकड़कर रोशन रविवार रात 10:30 बजे बाहर आ गया। हालांकि इस अभियान में खतरे बहुत सारे थे।
बोर में रस्सी फेंकी और उपकरणों के जरिए मासूम को निर्देश दिए गए। वह इनकी पूरी तरह से पालन करता रहा और बाहर निकलने के बाद रोशन को खातेगांव अस्पताल ले जाया गया। ये रोशन का जज्बा ही था कि वह 35 घंटों तक बोर के अंधेरे में भी घबराया नहीं और बेहोश नहीं हुआ। वो पाइप से दिया जा रहा दूध, जूस और पानी लेता रहा और माता-पिता से पूरे समय बात भी करता रहा। इस मेगा रेस्क्यू ऑपरेशन के सदस्य तब चौंक गए जब बच्चे ने पिता से बाहर आने पर कचौरी समोसे खाने की इच्छा जताई और नई चप्पल की मांग कर डाली। ये क्षण पिता के लिए ही नहीं बल्कि वहां मौजूद सभी लोगों के लिए भावुक कर देने वाला क्षण था। रोशन को बचाने के लिए पोकलेन मशीनों से दिन रात की गई खुदाई के बाद समानांतर गड्ढा खोदा गया, लेकिन मासूम तक पहुंचने के लिए सुरंग बनाने के दौरान बीच में आई कठोर चट्टानों ने रेस्क्यू ऑपरेशन रोक दिया। बिना ब्लास्ट इन चट्टानों को तोड़ना कठिन था। इसे देखते हुए सेना ने रात 8:45 पर प्लान बदल दिया और रस्सी से निकालने की कोशिश करने लगे। उमरिया के एक खेत में बचाव अभियान में जुटी पूरी टीम ने बोर के भीतर रस्सी डालते हुए रोशन से कहा कि इसे हाथ में चूड़ी की तरह पहन लो। दूसरी रस्सी देते हुए भी उसे यही समझाया गया कि जैसे माँ चूड़ी पहनती है ठीक उसी तरह इसे भी वो हाथ में डाल ले। टीम ने उससे कहा कि घबराए बिल्कुल नहीं, उसे तुरंत बाहर निकाल लिया जाएगा। उसके बाद उसे मेला दिखाने के लिए भी ले जाएंगे। रोशन ने वही किया और कुछ ही मिनटों के बाद रस्सी के सहारे रोशन को बोर से बाहर निकाल लिया गया।
नीचे गुजारा सर। रस्सी गुजारने के बाद बच्चा सो चुका था। बच्चा सोने के बाद फिर हमने 10 मिनट वेट किया उसकी। 10 मिनट वेट करने के बाद फिर बच्चा जाग गया। बच्चा सही सलामत था और भगवान रख लिया, भगवान ने बहुत अच्छे से रखा।
वो आपकी बात सुन रहा था?
हाँ जी, मेरी बात वो पूरी अच्छे से सुन रहा था। बात सुनते ही उसने रस्सी अपने जैसे हमने कड़ा पहनते हैं और कड़ा पहनते वैसे ही उसने दोनों हाथों में वो रस्सी दोनों डाल ली। और जैसे मेरे को पता चला कि इसने डाल चुका है, वैसे मैंने खींचना शुरू किया। खींचते खींचते धीरे धीरे भगवान का नाम लेते लेते आज वो बिल्कुल सही सलामत अपने माँ बाप के पास।
उसको कोई चोट तो नहीं है? कैसा है बच्चा?
बिल्कुल कोई चोट नहीं है, अभी सही सलामत है सर। वैसे वो एम्बुलेंस में ले गए।
उस पर एक रस्सी डाल के और सर का बूंदी लगाकर उसको बच्चे ने बहुत बहादुरी के साथ में उसको रस्सी को पकड़ा। रस्सी को ऊपर खींचकर आर्मी और जो हमारी डिजास्टर मैनेजमेंट की टीम थी, उन दोनों ने बहुत अच्छा काम करके उसको बच्चे को निकाला और सुरक्षित एम्बुलेंस में उसको रवाना कर दिया गया हॉस्पिटल की तरफ।
115 इंजीनियर, 115 इंजीनियर रेजिमेंट,
बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है और ऑपरेशन पूरी तरीके से सक्सेस।
बच्चा भी स्वस्थ। कहाँ भेजा गया है?
अभी फिलहाल हम लोगों ने खतेगांव के हॉस्पिटल में भेजा है, लेकिन बच्चा स्वस्थ है, उसमें मुझे नहीं लगता कि कहीं बहुत ज़्यादा कोई एडवांस इलाज की जरूरत है।
इधर से भी घुमा दो भाई, ऐसे भी घुमा दो। और क्या, फौजी इधर भी खड़े हैं।
इससे पहले एनडीआरएफ और प्रशासन के बाद रविवार को शाम 5 बजे भोपाल से आई सेना की 115 इंजीनियरिंग बटालियन के कर्नल अक्षय कुमार और मेजर शेखर ने अभियान की बागडोर संभाली। बोरिंग के पास 33 घंटों तक पिता भीम रुआंसे बैठे रहे, लेकिन गड्ढे के अंदर से बेटे की आवाज सुनकर वे बीच बीच में खुश हो रहे थे। बोरिंग से थोड़ी दूर मां रेखा रिश्तेदारों के साथ पेड़ के नीचे बैठकर रोशन को निकालने के लिए दुआ मांग रही थी। रेखा ने बताया कि उसके 3 बेटे हैं, नैतिक, रोशन और चेतन। वह पति के साथ 200 रुपये रोज में मजदूरी करने आई थी और उसकी लापरवाही के चलते वो अपना बेटा खो देने वाली थी, लेकिन ईश्वर को ये मंजूर नहीं था। रोशन सही सलामत बाहर निकल आया। इस पूरे घटनाक्रम के बाद माता पिता ने बच्चे की जान बचाने का श्रेय सेना और पुलिस बल को दिया है।
अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री और राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार रही हिलेरी क्लिंटन कल यानी कि रात को 8 बजे देवी अहिल्या एयरपोर्ट इंदौर पहुंची। वे सीधे मुंबई से चार्टर्ड प्लेन से इंदौर आई थी। उन्होंने हाथ हिलाकर एयरपोर्ट पर उनका स्वागत करने आए लोगों का अभिवादन किया। गहरे नीले रंग के कढ़ाईदार कुर्ते और सफेद प्लाजो में आई हिलेरी ने सीधे रात की 9 बजे यहां से महेश्वर के अहिल्या फोर्ट की ओर रवानगी की।
इंदौर आई अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन का स्वागत इंदौर ने बड़े ही जोश, जुनून और उत्साह के साथ किया है। महेश्वर में उनको दिए गए विशेष डिनर में खासतौर पर आम का रस बनाया गया, जो उन्हें बहुत भाया। आज सुबह हिलेरी सहित 4 अन्य विदेशी मेहमान अभी कुछ देर पहले ही मांडू के लिए महेश्वर से रवाना हुए। अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन ने एयरपोर्ट पर देवी अहिल्याबाई होलकर की तस्वीर देखकर पूछा, who is she? ये तस्वीर किसकी है? साथ चल रहे एक युवक ने बताया कि ये यहाँ की महारानी है। नाम को लेकर जब सवाल किया गया तो अगवानी कर रही एसडीएम शालिनी श्रीवास्तव ने हिलेरी क्लिंटन को बताया कि तस्वीर यहाँ के होलकर राजघराने की महारानी देवी अहिल्याबाई होलकर की है। वे यहाँ की प्रशासक रहीं और तब महेश्वर इंदौर की राजधानी हुआ करती थी। उन्हें अहिल्याबाई के राजमहल में ही ले जाया जा रहा है। अहिल्याबाई ने वहीं से इंदौर का शासन चलाया था और अपना सब कुछ भगवान शिव को समर्पित किया था। क्लिंटन ने कहा कि देवी अहिल्याबाई इतनी बड़ी शख्सियत हैं, उनकी नगरी में आकर वे खुश हुई हैं।
वो आया देखो, चेक करने आया है। मत करो रे, मत छिप जाओ रे। वो आया है देखो। हाँ आया है, मत करो।
उनके पहुंचने के पूर्व अमेरिका से आए 4 सिक्योरिटी अफसरों ने काफिले में शामिल वाहनों व सुरक्षा व्यवस्थाओं का जायजा लिया। एयरपोर्ट पहुंचते ही हिलेरी ने वेटिंग रूम में अपने सिक्योरिटी अफसरों से चर्चा की। उसके बाद सफेद रंग की इनोवा कार से महेश्वर के लिए वे रवाना हुई। एयरपोर्ट पर रविवार शाम 4:30 बजे से ही पुलिस बल जांच के लिए पहुंच गया था। उनके काफिले में शामिल सभी वाहनों की सुरक्षा की दृष्टि से बम स्क्वाड ने बारीकी से जांच की थी। कार के बोनट, दरवाजे, सीट, टायर व कई हिस्सों की चेकिंग पहले से कर ली गई थी। इसके बाद स्नीफर डॉग ने भी गाड़ियों की जांच की थी। हिलेरी के एयरपोर्ट पहुंचने के पूर्व उनकी सुरक्षा में लगे अमेरिकी सिक्योरिटी अफसरों ने मीडिया द्वारा काफिले में शामिल होने वाले वाहनों की तस्वीर खींचने के संबंध में वहां तैनात अफसरों से चर्चा की। इस दौरान सिक्योरिटी ऑफिसर्स ने रनवे से हिलेरी के एयरपोर्ट से बाहर आने का रूट प्लान भी तय किया। इस दौरान दोबारा से बम स्क्वाड ने कारों की जांच फिर से की। ये काफिला जब महूनाका से रवाना हुआ तो उसे देखने के लिए लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा। भारतीय और अमेरिकी कड़ी सुरक्षा के बीच जहाज महल का नजारा देखने पहुंची अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन को भारत की ऐतिहासिक धरोहर काफी पसंद आई। वहीं के एडीएम डीके नागेंद्र और एडिशनल एसपी डॉक्टर राय सह नरवरिया ने हिलेरी की सुरक्षा का खासा ध्यान रखा। सुबह से ही हिलेरी क्लिंटन मांडव के अलग अलग महलों में घूमकर यहाँ की सुंदरता का आनंद उठाती नजर आईं। कल वे इंदौर से ही राजस्थान के लिए रवाना होंगी।
चंदन नगर पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। उन्होंने 3 ऐसे सिकलीगरों को गिरफ्तार किया है जो कि अवैध हथियारों की तस्करी किया करते थे। इनके पास से कुछ हथियार भी बरामद हुए हैं।
अवैध हथियार की तस्करी करने वाले 5 बदमाशों को चंदन नगर पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन बदमाशों के पास से 3 पिस्टल, 6 जिंदा कारतूस और चाकू भी बरामद किया गया है। पुलिस इनसे आगे की पूछताछ में जुटी है और पूछताछ में कई खुलासे होने की उम्मीद है।
भारत सरकार द्वारा गठित किए जाने वाले राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी एनएमसी के गठन के खिलाफ आईएमए के कुछ लोगों ने मोर्चा खोल दिया है और आज एक प्रेस वार्ता का आयोजन भी किया। इसमें सभी पदाधिकारीगण शामिल हुए और उन्होंने कुछ मुद्दों पर चर्चा करते हुए इस बिल का विरोध किया।
एनएमसी के बिल के खिलाफ आईएमए ने आज प्रेस वार्ता का आयोजन किया। इसमें राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र एरन, प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर नटवर सारड़ा, इंदौर अध्यक्ष डॉक्टर अनिल विजयवर्गीय भी मौजूद रहे। निजी मेडिकल कॉलेज को बढ़ावा देने, विदेश में पढ़े विद्यार्थियों के लिए कुछ योजनाएं बनाने और राज्यों पर पड़ने वाले इस बिल के प्रभाव के बारे में चर्चा करते हुए सभी ने एनएमसी का विरोध किया।
जो Government of India NMC bill, National Medical Commission bill ला रही है, उसमें बहुत सारी भ्रांतियां हैं और उसके भविष्य में बहुत सारे दुष्परिणाम होने जा रहे हैं। हम उसका विरोध कर रहे हैं, उसके विरोध में ही हम भारत यात्रा कर रहे हैं और एक एक जगह जाके सभी लोगों को हम बता रहे हैं। एनएमसी बिल जो है, नेशनल मेडिकल कमीशन बिल, वो प्रथम दृष्टया देखें तो चिकित्सा छात्रों के विरोध में है, प्राइवेट और नए आने वाले मेडिकल कॉलेज के फेवर में है। स्टूडेंट्स के विरोध में इसलिए है कि आप जानते हैं हर साल पूरे देश में करीब 1,50,000 मेडिकल स्टूडेंट 5 साल की अपनी 18 एग्ज़ाम और कुल जमा में 36 एग्ज़ाम पास करने के बाद MBBS करते हैं। अभी ये जो बिल आ रहा है, इस बिल में एक बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण घटक है, वो है कि मेडिकल स्टूडेंट्स की जो भी प्री पीजी की एग्ज़ाम होती है उसकी जगह लाइसेंसिएट एग्ज़ाम होगी और वो लाइसेंसिएट एग्ज़ाम जो है उसमें लगभग परसेंटाइल बेसिस पे 50% बच्चे पास होते हैं, मतलब 60-65 हज़ार बच्चे पास होते हैं। बाकी के जो बचे हुए मेडिकल 5 साल मेहनत करने वाले बच्चे जो हैं वो लाइसेंसिएट एग्ज़ाम पास नहीं कर पाएंगे और वो अगर एग्ज़ाम पास नहीं कर पाएंगे तो वो तुरंत 12वीं के लेवल पे, 12वीं के स्तर पे आ जाएंगे।
घर की दशा सुधारने, घर में समृद्धि लाने और परिवार में सुख शांति बनाए रखने के लिए दशा माता की पूजाएं महिला करती हैं। फागुन माह के अंत में पूजे जाने वाले दशा माता के पूजन के लिए सोमवार को कई महिलाएं कृष्णपुरा छतरी के मंदिर में एकत्रित हुईं।
ये नज़ारा है इंदौर की कृष्णपुरा छतरी के मंदिर का। आज सुबह से ही यहाँ महिलाओं का तांता लगा रहा। घर की दशा को बेहतर बनाने के लिए महिलाएं आज के दिन फागुन माह में दशा माता की पूजा करती है। इस त्योहार पर इंदौर के कई मंदिरों में सुबह से भजन के धुनों की आवाज़ें आना शुरू हो गई और महिलाओं ने माता से खुशहाली की कामना की।
स्वास्थ्य संविदा कर्मी अब भी हड़ताल पर हैं और उनकी हड़ताल पर होने के बावजूद पोलियो अभियान को शुरू कर दिया गया है, लेकिन इसका हर्जाना सरकार को नहीं बल्कि आम लोगों को और मासूम बच्चों को भुगतना पड़ रहा है।
बगैर किसी प्रशिक्षित स्वास्थ्य कर्मचारियों के पोलियो अभियान की शुरुआत स्वास्थ्य विभाग ने कर दी है। ऐसे में पोलियो की दवा पीने के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ने का आरोप लगाते हुए कुछ पालक बच्चे को लेकर चाचा नेहरू अस्पताल पहुंचे। पालकों का आरोप है कि स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही के चलते उनके बच्चे की जान खतरे में आ गई है। वहीं स्वास्थ्य विभाग भी अब इस मामले में चुप्पी साधे बैठा है।
कुछ दिन पहले एक महिला इंदौर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन के नीचे आते आते रह गई थी और एक पुलिसकर्मी ने उनकी जान बचा ली थी। इसका कारण ये था कि आए दिन ट्रेनों को प्लेटफॉर्म से थोड़ी दूरी पर ही खड़ा कर दिया जाता है, जिसके लिए यात्रियों को खासी मशक्कत करनी पड़ती है और इसी के कारण वो दौड़ लगाते हुए ट्रेन की तरफ जा रही थी और उसके नीचे गिर गई थी। लेकिन अब ये रोज का सिलसिला बन चुका है और डेमू ट्रेन रोजाना प्लेटफॉर्म से दूर खड़ी होती है।
ये है इंदौर रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर 4, जहां रोजाना डेमू ट्रेन प्लेटफॉर्म से काफ़ी दूर खड़े होती है। इस वजह से यात्रियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। कुछ दिन पहले जिस महिला को एक पुलिसकर्मी ने ट्रेन में कटने से बचाया, वो महिला भी प्लेटफॉर्म से दूर खड़ी ट्रेन को पकड़ने के लिए दौड़ लगा रही थी और गिर पड़ी थी। ये घटना अब मीडिया की नज़र में आने के बाद रेलवे विभाग इस पर कदम उठा सकता है।
इंदौर का देवी अहिल्या विश्वविद्यालय आए दिन विवादों में घिरा रहता है। लाइब्रेरी को बंद कराने के मामले में आज नाराज छात्रों ने डीएवीवी के गेट पर हंगामा किया और जा रहे कुलपति की कार को भी वहीं रोक दिया।
डीएवीवी में चल रही नियमित कर्मचारियों की हड़ताल के कारण पहले से ही काफ़ी परेशानी यूनिवर्सिटी के कामों में आ रही है। आज विद्यार्थियों ने भी डीएवीवी के नालंदा परिसर में हंगामा मचाना शुरू कर दिया। सामान्य कामों में हो रही लेट लतीफ़ी के चलते नाराज छात्रों ने कुलपति की गाड़ी को रोक लिया। बता दें कि लाइब्रेरी बंद करने को लेकर छात्रों ने डीएवीवी प्रशासन के विरोध में स्वर बुलंद कर लिए हैं।
इंदौर के नंदबाग में रहने वाले एक युवक के साथ बड़ा ही दर्दनाक हादसा हुआ है। सीढ़ियों से गिरे युवक के पेट में बाहर की ओर निकल रहे लोहे के सरिये के घुसने की वजह से उसके पेट में काफी गंभीर चोटें आई हैं, जिसका उपचार अभी एक अस्पताल में जारी है।
नंदबाग निवासी युवक का सोमवार को घर की छत से नीचे उतरते वक्त अचानक पैर फिसल गया। इससे वह सीधा नीचे आ गिरा। सामने की ओर एक लोहे का सरिया भी निकला हुआ था, जो उस युवक के पेट में जा घुसा। घायल युवक को उपचार के लिए अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल उसका उपचार जारी है।
इंदौर में आपराधिक तत्वों के हौसले दिन पर दिन बुलंद होते जा रहे हैं। ताजा मामला खजराना का है, जहां कुछ बदमाशों ने मिलकर 3 युवकों के साथ, जो कि निर्दोष युवक थे, उनके साथ मारपीट की और उन्हें घायल कर दिया। उन्हें पुलिस का अब भी कोई डर नहीं है।
खजराना इलाके के बदमाशों को अब पुलिस का खौफ नहीं है। खजराना में बदमाशों ने मिलकर 3 युवकों के साथ मारपीट की और उन्हें बुरी तरह से घायल कर दिया। तीनों युवकों का उपचार अस्पताल में जारी है।
अभी के लिए फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए Patrika TV के साथ। मुझे यानी हार्दिक दवे को दीजिए इजाजत। नमस्कार।